हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। यार Rank pushing के एपिसोड नंबर 21 होने वाला है। तो जैसा कि अभी आप लोग मेरा स्कोर देखोगे तो स्कोर जा पहुंचा 21,400 से भी ज़्यादा यार, और करंट रैंकिंग 1434 का दिखा रहा है। और ये जो करंट रैंकिंग है यार, ये मेरा आगे पीछे होता रहता है हमेशा से ही। एक टाइम पे मैं जब स्टार्टिंग में रैंक पुश किया था ना, उस दिन मैं डेढ़ सौ के अंदर में था, सौ डेढ़ सौ या फिर आप कम्युनिटी टाइप में चेक कर सकते हो, मैंने पोस्ट डाला था शायद 170 के आसपास में था। फिर कुछ दिन टॉप 300 में रहा, फिर टॉप 500 में रहा, उसके बाद टॉप 1000 में रहा। अभी फ़िलहाल 1400 में चल रहा हूँ। लेकिन मैं सोच रहा हूँ यार जल्दी से जल्दी 1000 के अंदर में जाने का मैं ट्राई करूँगा, मतलब एक दो दिन लगेंगे, उसके बाद 1000 के अंदर में चला जाऊँगा और उससे आगे भी फिर आगे पुश करेंगे। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है और ये सोलो का गेम प्ले होने वाला है, वो भी फुल मैप का। तो हम मिनी मैप को अभी ओपन करके देखेंगे कि आखिर ब्लू जोन कहाँ पर बना है। तो ब्लू जोन बना है ग्रेवयार्ड पे, जहाँ हमको अभी लैंड करना है। अगर आप चाहो तो आप कहीं और पर भी लैंड कर सकते हो यार, कहीं दूर जाओ, मतलब जहाँ पर बंदे जाने का काफ़ी ज़्यादा कम चांस रहे। लैंडिंग के ऊपर ऑलरेडी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है यार, जिसमें मैं ए टू जेड लैंडिंग के बारे में ही बताया, तो डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो का मैंने लिंक दे दिया है, तो वो वीडियो एक बार ज़रूर से चेक कर लो। तो इधर मैं ब्लू जोन में इसलिए उतर रहा था यार, स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत अगर दो तीन किल मेरे को मिल जाएंगे तो थोड़ा बहुत प्लस भी मिल जाएगा। अब देखो यार बात ऐसा है, मैं ब्लू जोन में उतर रहा हूँ, मतलब रस करके खेल रहा हूँ, लेकिन हम रस करके खेलेंगे ज़रूर यार, लेकिन दिमाग लगा कर रस करेंगे। ऐसा नहीं कि बंदा दिखा कि नहीं कि उस पर डायरेक्ट कूद पड़ेंगे सामने टू सामने और जाकर मर जाएंगे, ऐसा कदापि रस मैं नहीं करने वाला हूँ इस टाइम पे। दिमाग लगाकर हम रस करके खेलेंगे। तो यहाँ पर देखो बंदे ही बंदे हैं यार। तो यहाँ पर मेरे को फार्मा एक्स मिला था, तो एक बंदे को मैंने उड़ा दिया। अब एक बंदा और मेरे को दिखा जिसको मैंने मारना तो चाहा, लेकिन एमओ मेरा मतलब ख़त्म हो गया था। तो अभी हम इधर से नीचे चलेंगे यार और थोड़ा बहुत लूट करेंगे ताकि हम बंदों को और बंदों को मतलब मार पाए, वरना तो इधर ही अपना काम तमाम हो जाएगा, क्योंकि अपने पास अभी कुछ भी नहीं है यार। जब तक लूट नहीं रहेगा तब तक हम बंदों को कैसे मार पाएंगे। तो यहाँ पर देखो मेरे को 3 का वेस्ट मिल गया, जो कि काफ़ी अच्छा बात है। और इधर से मेरे को एक थॉमसन गन मिल गया। अब मेरे पास शॉर्ट रेंज लॉन्ग रेंज दोनों का वेपन है, लेकिन मेरे को एम फोर वन जेड चलाना था यार, जो कि मेरे को मिल नहीं रहा था। और ये थॉमसन के जगह पे अगर मेरे को एम पी फाइव मिल जाता तो वो ज़्यादा बेटर रहता यार, मतलब ये थॉमसन अच्छा चलता नहीं है एकदम ज़्यादा शॉर्ट रेंज में। तो यहाँ पर मेरे को दो गोली तो दिखा यार, लेकिन उसको मैं चलाता नहीं हूँ, तो वो गन मैं नहीं उठाया, क्योंकि मेरे से मरता ही नहीं है भाई। दो गोली में बंदा जो है मरता ही नहीं है, कभी भी नहीं मरता है। कभी कभी तो चार शॉट मार देता हूँ फिर भी बंदा नहीं मरता। तो अभी देखो यहाँ पर चल रहा है फाइट, तो आप फाइट देखते ही उधर मत जाना यार, कभी भी आराम से होल्ड करके खेलो। तो इस बंदे को मैं ईजिली उड़ा दिया, ऊपर से ही हेड शॉट पड़ गया यार जैसे तैसे करके। तो अभी एक बंदा इधर और दिखा मेरे को, ये जो दीवार है ना उसके पीछे में एक बंदा है। तो यहाँ पर हम उस पर डायरेक्ट रश नहीं करेंगे, हम थोड़ा देर होल्ड करेंगे। वो बंदा का पेशेंस ख़त्म होगा ही होगा यार, वो देखो वो लूट करने चला गया थोड़ा देर में ही।
तो यहाँ पर देखो यार इस वाले बंदे को काफ़ी प्यारा वाला हेड लगा भाई, ओनली रेड डैमेज गया। तो अभी देखो वो बंदा जो गलती किया डायरेक्ट वो बंदा मेरे को देख लिया था आई थिंक, तो मेरे को लग रहा है, या फिर उसको रेड डॉट भी आया था, अभी अभी मैंने किल किया था, फिर भी वो बंदा मतलब लूट करने चला गया यार सामने में। तो ऐसा गलती आपको कभी भी नहीं करना है। मैंने उसको मारा फिर भी मैं लूट करने नहीं गया यार, घर के ऊपर ही आप बंदों का ऑब्जर्व करने का ट्राई कर रहा था, लेकिन उधर मेरे को कोई भी बंदा नहीं दिख रहा था। और यहाँ पर देखो मेरे पास मतलब ज़्यादा कुछ अभी तक मैंने लूट नहीं किया, थोड़ा बहुत तो घर के ऊपर में ही था मैं। अब यहाँ पर मेरे को एम पी फाइव एक्स दिखा यार, जिसको मैंने उठा लिया है, काफ़ी अच्छा गाना है। तभी मेरे को ऊपर से मतलब पड़ने लगा भाई, वो बंदा स्काइलर भी छोड़ दिया। तो मैंने जैसे तैसे करके वाल तो लगा लिया था और बच भी गया था और मेडी करना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन उस बंदे ने मेरा थ्री का वेस्ट ऑलमोस्ट मतलब ख़त्म ही कर दिया था समझो। और वो एकदम ज़्यादा ऊपर में ही था यार, देख सकते हो वो ऊपर में ही बैठा हुआ है। तो अभी हम चलेंगे उस पर, मतलब रस करेंगे, थोड़ा बहुत दिमाग लगा कर, लेकिन रस करेंगे यार। मतलब कई लोग क्या करते हैं, बंदा दिखा नहीं कि उस पर डायरेक्ट रस ही कर देते हैं, और सामने टू सामने जाओगे और तुरंत जाओगे तो वो बंदा उसी चीज़ का मतलब इंतज़ार करते बैठा रहता है यार कि कब आप गलती करो और कब वो बंदा आपको मार दे। तो ऐसा गलती आप कभी भी मत करना। मैं देखो इस पर रस करने तो जा रहा हूँ, लेकिन थोड़ा होल्ड करके थोड़ा वेट करके जा रहा हूँ यार, मतलब तुरंत नहीं गया। तो ये बंदा मेरे को लग रहा है यहाँ पर नीचे में चला गया, तो हम भी अभी नीचे में चलते हैं। अब ये वाला बंदा काफ़ी चालाक था यार, मतलब मेरे को फुट स्टेप ही नहीं दे रहा था भाई। तो फिर भी मैंने इसको जैसे तैसे करके उड़ा तो दिया था इस टाइम पे, लेकिन ये बैठे बैठे चल रहा था, आपने देखा ही होगा, मेरे को बिल्कुल भी फुट स्टेप इस ये बंदा नहीं दे रहा था यार। लेकिन फिर भी मैंने एम पी फाइव एक्स से इसको हेडशॉट मार दिया था। मतलब इसको पता था कि नीचे कोई बंदा है, इसलिए ये बैठे बैठे चल रहा था, मतलब बिल्कुल भी फुट स्टेप नहीं दे रहा था यार। लेकिन मेरे को इस टाइम पे फुट स्टेप आ गया था कि नीचे कोई बंदा है, तो मैं भी बैठे बैठे चल रहा था यार, उसको अपना लोकेशन नहीं दे रहा था। आप भी ऐसा करो, मतलब नीचे में, घर के नीचे या फिर कहीं पर भी आसपास अगर आपका बंदा है ना, तो फुट स्टेप बिल्कुल भी मत दो यार, मतलब अपना लोकेशन उसको मत दो कभी भी। और देखना मेरे को लग रहा है वो बंदा ज़रूर से ऊपर आएगा ही आएगा, क्योंकि उसको पता है कि यहाँ पर अभी अभी फाइट चल रहा था, तो वो एक बार चेक करने ऊपर जरूर आएगा, ऐसा मेरे को लग रहा था यार। और वैसा ही हुआ, वो बंदा ऊपर की ओर आ गया था। तो यहाँ पर मैंने उसको काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था और वो वाल भी लगा लिया था, लेकिन फिर भी मैंने उसको उड़ा दिया जैसे तैसे करके। अब इसी के साथ मेरा पाँच किल हो गया था, लेकिन मेरे को इसके पास से भी एम फोर वन जेड नहीं मिला भाई। लेकिन इसके पास मेरे को एम टेन देखने को मिला यार। मैं स्क्वाड में हमेशा एम टेन के छोड़ दूसरा कोई भी गन नहीं चलाता हूँ, मतलब जब मिलता है तो एम टेन ही चलाता हूँ, बाकी तो नहीं मिलेगा तो दूसरा गन चलाऊंगा ही चलाऊंगा। लेकिन सोलो में मैं एम टेन बहुत ही कम चलाता हूँ यार। तो उधर मैं लूट करते करते मतलब एम फोर वन जेड ढूंढ ही रहा था यार, अगर ब्लू जोन आया हूँ तो एम फोर वन जेड लेकर ही जाऊँगा, ऐसा मैं सोच के उधर लूट बहुत देर तक कर रहा था। और फाइनली बहुत देर के बाद मेरे को मिला, और जिसके चलते मैं थोड़ा बहुत जोन में भी मतलब फंस चुका था यार, जोन के बहुत बाहर में था समझ लो। अब ऐसा आप तभी करो यार, मतलब जोन के बाहर में इतने देर तक रुकना, आप तभी ऐसा करो जब आपके पास गाड़ी हो आसपास में और कम से कम सात से आठ मेडिकिट हो और मैक्सिमम करेक्टर हो, तभी आप इतना देर तक जोन के बाहर में रुको, वरना फालतू में एलिमिनेट हो जाओगे। फिर मेरे को कमेंट करोगे यार कि आप तो जोन के इतने बाहर में थे, मतलब आपको देखकर हम भी रहे तो हम एलिमिनेट हो गए। तो ऐसा गलती कभी भी मत करना यार, मतलब अंदाज़ा लग ही जाता है कि हाँ मैं जोन से निकल सकता हूँ, इतने मेडिकिट है, इतना गाड़ी तो रहना ही चाहिए, गाड़ी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैक्सिम अब मैं गाड़ी को ब्रिज में छोड़ दिया था, पीछे से मेरे को एक बंदा फायर किया था, लेकिन नीचे में यहाँ पर देखो एक बंदा मेरे को आता हुआ दिखा जिसको मैंने इजीली हेड शॉट मार दिया यार। मैंने मारा नहीं, ऑटोमेटिक लग गया है समझो, क्योंकि एकदम ज़्यादा नीचे में था वो वाला बंदा। तो यहाँ पर ब्रिज पे एक और बंदा आ गया था, लेकिन वो जोन के बाहर में था और उससे आगे में था, तो ये मेरे में एडवांटेज था। और वो बंदा अगर पानी में, मैं उसके जगह पर होता ना तो मैं पानी में छलांग लगा दिया रहता, तब बचने का कोई चांस था मेरा, वरना तो ये देखो सीधे सीधे आया, इसको भी मैंने हेड मार दिया। अब इस टाइम पे वो बंदा दिमाग लगा कर खेला होता तो वो पानी में उसको कूदना था यार, अगर उसके जगह पे मैं होता तो इस टाइम पे मैं पानी में मतलब चुपके से कूद जाता और उसको वाल लगा के कूदना था। वो बंदा ऑलरेडी वाल लगा ही लिया था और पानी में उसको छलांग लगा देना चाहिए था। अगर उसके जगह पे मैं होता तो मैं तो यही करता। तो नीचे में वैसे भी जोन बनने का चांस तो है यार, मतलब ब्रिज पे तो पानी पानी आप सामने की ओर जो ज़मीन है ना वहाँ पर भी जा सकते हो। लेकिन अब जैसा भी है यार, सभी लोगों का मतलब स्ट्रेटजी अलग-अलग होता है, सभी बंदे अलग-अलग तरह से ही खेलते हैं, मतलब सबका दिमाग अलग-अलग रहता है। तो यहाँ पर जो भी है यार, अब छोड़ते हैं वो सब बात। मेरे को अभी 20 बंदे देख रहे हैं तो मैं इमोट दिखाना स्टार्ट कर दिया था, मतलब टाइम पास कर रहा था समझ लो। अक्सर मैं थोड़ा बहुत बोर होने लगता हूँ ना जब बंदा नहीं मिलता या फिर टाइम पास करना रहता है गेम में, तो यहाँ पर मैं इमोट दिखाने लगता हूँ, भले ही मेरे को कोई बंदा देखे या ना देखे। तो लेकिन इस टाइम पर मेरे को 20 लोग देख रहे थे, मेरे को उम्मीद था एक दो लाइक मिल जाएंगे, लेकिन एक भी लाइक नहीं आया यार। अभी मतलब सोलो में बहुत ही कम लाइक मिलता है भाई। अब जो लोग सोलो खेलते हैं यार उनको ये बात अच्छे से पता है, लेकिन स्क्वाड में ऐसा सीन नहीं रहता यार। 3 लाइक तो आपके टीममेट ही दे देंगे मतलब बैक करने के बाद, और गेम में भी अगर वो लोग मर गए आप जिंदा रहोगे तो उसमें मिलाकर 6 लाइक हो गए, और टीम मतलब जो इनेमी रहता है वो भी दे देता है। कम से कम 8 से 6 लाइक, मतलब 6 से 8 लाइक आपको मिल ही जाएंगे हर मैच में, मेरे को मिल जाता है 6 लाइक तो कहीं नहीं जाता, 5-6 लाइक तो इजीली मिल जाता है यार हर मैच में। तो यहाँ पर अभी देखो एक बंदे को तो मैंने उड़ा दिया था और उसी के साथ मेरा 8 किल हो गया था। अब सामने में मेरे को एक बंदा भगता हुआ और दिखा और ये कवर ले रहा था बेचारा जो है, लेकिन इसके पीछे में एक बंदा था जो कि मैं था, इसको बिल्कुल भी पता नहीं था और मैं साइलेंसर लगाकर भी फायर कर रहा था, फिर भी इसको पता लग गया था यार। तो यहाँ पर देखो वो बंदा भाग रहा था यार, वो कवर ले रहा था, मतलब उसको लग रहा था वो छोटा वाला जो क्या बोलते हैं दीवार टाइप का है नीचे में, उसका वो बंदा कवर ले रहा था, लेकिन वो उसको रोक नहीं पाया यार, उसको मैंने काफ़ी आसानी से उड़ा दिया था बेचारे को। तो इसी के साथ अभी मेरा 9 किल हो गया है, बस एक लास्ट का बंदा और बचा है यार जिसका लोकेशन मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता है। तो यहाँ पर मैं एकदम ज़्यादा हाइट में आ चुका था और यहाँ पर सेंटर भी था जोन का, और नेक्स्ट जोन भी यहीं पर बनने वाला था, ऐसा मेरे को मतलब पहले से पता था यार, क्योंकि हमेशा सेंटर को ही कैप्चर करता है लास्ट वाला जोन जो है वो। तो यहाँ पर एक बंदा जो बचा था वो भी मेरे पे फायर कर दिया, तो उसका लोकेशन मेरे को पता लग गया था, वो बिल्कुल मेरे सामने में था यार और वो पेड़ के कवर में था। अभी इस टाइम पे मेरे पास नेट था यार, बस एक ही नेट था, तो कुक करके मैंने नेट जो है मारा, तो उसको जाकर उनहत्तर या फिर सत्तर का आसपास का डैमेज लग गया था। अब इतना कम डैमेज क्यों दिया मेरे को नहीं पता, शायद उसके पास फोर या फिर थ्री लेवल का, फोर लेवल का वेस्ट होगा ऐसा मेरे को लग रहा है। अब इस पर मैंने फाइनली रस कर दिया था यार, मेरे पास काफ़ी ज़्यादा वाल था और सोलो में बहुत ज़्यादा वाल मिल जाता है भाई, मतलब बंदों को उड़ा उड़ा कर मैंने वाल इकट्ठा कर लिया था। यहाँ पर देखो यार इस टाइम पे ये वाला बंदा मेरे को काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था भाई, दो गोली से वो बंदा दो शॉट मेरे को लगा दिया था। अब यहाँ पर मेरे साथ पता नहीं क्या हो जाता है यार, मतलब सिंगल सिंगल फायर हो रहा था एम टेन का, मैं वन टेप बिल्कुल भी नहीं मार रहा था इसको भाई, मेरे से फायर ही नहीं हो रहा था लगातार जो है, एक बार फायर हो रहा था उसके बाद तब रुक जा रहा था, फिर से एक बार फायर हुआ, लेकिन फिर दो शॉट में वो बंदा ख़त्म ही हो गया। मतलब बिल्कुल भी इसको मैं वन टेप मारने का ट्राई नहीं कर रहा था, जो कि मैं कभी भी नहीं करता हूँ। तो फाइनली इसमें मेरे को उनचास का प्लस मिला, तीन का हमको कम प्लस देखने को मिले इस वाले गेम में, और छब्बीस सौ का डैमेज था, लेकिन इतने में स्क्वाड में पूरा प्लस इजीली मिल जाता है। तो फिर यही था यार आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।